Hello students, स्वागत है आपका PIE Classes में। आज का टॉपिक Class 9 के लिए Worksheet no. 28 कहता है आज का जो टॉपिक इसमें डिस्कस हमें करना है angle sum property of a triangle. Angle sum property क्या होती है कि triangle के तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। तो ये आगे theorem, prove that sum of all internal angles of triangle are 180। ये हमारा triangle गिवन है, तो गिवन सबसे पहले गिवन लिखेंगे। Figure 1, P Q R, 1 2 and 3 are interior angles. To prove 1 plus 2 plus 3 180 degree. Construction हम क्या करेंगे, ये जो पी पॉइंट है ऊपर, इस पर हम एक लाइन खींचेंगे और लाइन हमने मान लो ये एक्स और वाई लाइन खींची है। एक्स वाई कैसे खींची, ये क्यू आर इसके पैरेलल हमने खींची है, ठीक है। तो इस एंगल को हम 4 मान लेते हैं और इस एंगल को हम 5 मान लेते हैं। अब देखो 4 1 और 5 ये पी पॉइंट पर बने हुए हैं और सेम लाइन पर बने हुए हैं, तो 4 प्लस 1 प्लस 5 180 होना चाहिए। X P Y is a line, तो 1 प्लस 4 प्लस 1 प्लस 5 180 डिग्री हो गया। अब देखो क्योंकि एक्स वाई पैरेलल है क्यू आर के, तो एंगल 4 और एंगल 2, एंगल 5 और एंगल 3 ये हमारे अल्टरनेट एंगल हो गए। वही X P Y Q R के पैरेलल है, तो 4 equal to 2, 5 equal to 3, pair of alternate angles. तो ये जो इक्वेशन 1 आई थी इसमें 4 की प्लेस पर क्या रख देंगे 2, 5 के प्लेस पर क्या रख देंगे 3, तो ये इक्वेशन बन गई। और यही तो हमको प्रूव करना था, बस इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके लिख दो। तो 1 प्लस 2 प्लस 3 क्या आ गया 180 डिग्री। तो इस तरह से थ्योरम हमारी प्रूव होती है। नाउ नेक्स्ट, ये देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट आपको रिजल्ट यहाँ पर दे रखा है, थ्योरम दे रखी है, इसका डायरेक्ट रिजल्ट याद करना। If a side of a triangle is produced, जैसे ये है, इसकी ये वाली जो साइड क्यू आर थी इसको हमने आगे बढ़ा दिया कहाँ तक, एस तक। Then the exterior angles of form, exterior angle कौन सा बन गया ये वाला, is equal to the sum of two interior opposite. अब इसके अपोजिट एंगल कौन कौन से हैं, एक तो ये वाला है और एक ये है, यानी इसके जो साथ का एंगल यही छोड़ देना। तो ये वाला जो एंगल है ये इन दोनों के सम के इक्वल है, यानी ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है। तो एंगल 1 जो है 2 प्लस 3 के इक्वल होगा। ये हमारा पॉइंट है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं जो हमें दे रखा है फिगर 4 में। कहता है क्यू टी, ये जो है क्यू टी ये हमारा पी आर के परपेंडिकुलर है, यानी कि ये 90 डिग्री है। आगे जो एंगल्स तुम्हें दे रखे हैं फिगर में दिखाई दे रखे हैं वही बताया हुआ है। कहता find the value of X and Y. तो सबसे पहले हम यही triangle ले लेते हैं जो मैंने ये रेड कर दिया है, क्यू टी आर या टी आर क्यू या टी क्यू आर कुछ भी बोल सकते हैं। देखो इसमें तीनों एंगल का सम ये 90 डिग्री है, तो 40 प्लस 90 प्लस एक्स, तो 90 plus 40 plus x angle sum property. तो 40 प्लस 90 को इनको ऐड करा 130 आ गया, इसको उधर ले गए तो एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई। चलिए इतना समझ में आ गया। अब नेक्स्ट करते हैं, इसको मैं हटा देता हूँ। अब देखो अब हम लेंगे ये वाला triangle पी एस आर, ये जो एंगल है एक्सटीरियर एंगल हो गया वाई, ये 30 और एक्स के सम के बराबर होगा in triangle P S R. Y जो है 30 प्लस एक्स के इक्वल होगा अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरम। क्या था दैन यहाँ से देखो exterior angle so form is equal to sum of two interior opposite angles. तो बस एक्स की वैल्यू पुट करी 50, सोल्व करा, एक्स की वाई की वैल्यू हमारे पास 80 डिग्री आ गई। नाउ ट्राई योर सेल्फ आ गए आपके पास। देखो ट्राई योर सेल्फ में क्या है, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपको ये दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसको एक्स मान लूँ, इसको वाई मान लूँ और हमें जेड फाइंड आउट करना है, यही कह रहा है। इनको हमने प्रोड्यूस करा है एस और टी तक, तो ये एंगल फॉर्म हुआ, ये एंगल फॉर्म हुआ, हम find P R Q. P R Q का मतलब जेड। तो लिख देना according to figure x plus 135 बराबर 180। क्यों? लीनियर पेयर, ठीक है, क्यों? पी पॉइंट पर बन रहे हैं और पी जो है, जो पी पर जो लाइन आ रही है वो स्ट्रेट लाइन है। तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, 135 को उधर ले जाके माइनस कर दो, 180 माइनस 135, ये आ गया 45 डिग्री। आल्सो ये वाली 110 प्लस वाई, 110 प्लस वाई, ये भी 180 होगा, 180, ये भी हमारा लीनियर पेयर ही है। तो y की वैल्यू भी निकल के आ जाएगी 180 घटा 110 बराबर 70, ये हो गया। नाउ अब x plus y plus z in triangle P Q R, x plus y plus z बराबर 180, Angle Sum Property. तो x की वैल्यू आपको पता है 45 है, y की वैल्यू आपको पता है 70 है, z की वैल्यू आपको नहीं पता तो 180, ये 115 हो गया, z बराबर 180, z बराबर 180 घटा 115 यानी कि 65 डिग्री। तो इस तरीके से z हमारा फाइंड आउट हो गया। Now next question, P Q और पी एस परपेंडिकुलर है यानी कि ये 90 डिग्री का कोण है, और पी क्यू और एस आर यानी पी क्यू जो है ये वाली लाइन और नीचे वाली लाइन ये आपस में पैरेलल है। इसका मतलब ये वैल्यू एक्स है तो ये भी एक्स हो जाएगी। ओके, तो आप इसको एक्स ना मान के डायरेक्ट इसको जेड मान लो, तो यहाँ लिख सकते हैं हम जेड बराबर एक्स। क्या लिखोगे? अल्टरनेट एंगल्स, ये अल्टरनेट एंगल्स हमारे पास, इक्वेशन 1। आल्सो ये जो triangle दिखाई दे रहा है ये वाला, तो वो ये जो है हमारा एक्सटीरियर एंगल है, तो पैंसठ किसके बराबर होगा, जेड प्लस अट्ठाईस के, जेड प्लस अट्ठाईस बराबर पैंसठ। यहाँ पर क्या लिखेंगे, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लाइन है पूरी यहाँ पर दोबारा उतार देंगे। ये पूरी जो मैंने कट कर दिया ना, ये एज इट इज़ उतार देंगे। तो z इक्वल टू पैंसठ माइनस अट्ठाईस बराबर थर्टी सेवन, जेड की वैल्यू आ गई। चलो जी, अब जेड की वैल्यू आ गई तो x जो है वो जेड के इक्वल है, यानी x भी हमारा थर्टी सेवन आ गया। अब कौन सा triangle लेते हैं, इन triangle पी क्यू एस, ऊपर वाला ये और ये, तो x plus y plus ninety, x plus y plus ninety बराबर एक सौ अस्सी, वही एंगल सम जो हमने सबसे पहली थ्योरम करी है इसमें। X की वैल्यू थर्टी सेवन है, y की वैल्यू नहीं पता है, नाइन्टी है, एक सौ अस्सी है, तो y plus one twenty seven एक सौ अस्सी, y is equal to एक सौ अस्सी माइनस वन ट्वेंटी सेवन यानी कि फिफ्टी थ्री। तो y की वैल्यू हमारे पास फाइंड आउट हो गई। अब इस तरह से वर्कशीट कंप्लीट होती है। इसके क्वेश्चंस अपनी कॉपी में करो और अपने अपने टीचर को व्हाट्सएप पर सेंड करो। धन्यवाद।